दोस्तों बात करें तो अब आपको मोबाइल फोन के अंदर अपडेट के लिए जादे इंतसार नहीं करना पड़ेगा क्योंकि कॉलकॉम और गूगल तौनों कमबाइन होके यहां पे आप लोग को जल्दी भी अपडेट देंगे प्लस लंबा सॉफटर अपडेट पर देंगे अभी तक यहां पे हाईयर सॉफटर अपडेट का शेडियूल यहां पर क्या था यानि कौन सी कमदी सबसे जादा देती थी वो थी आपकी सैमसंग जो साथ साल की थी लेकिन कौलकॉम गूगल मिलके यह चीज को आठ साल तक ले जाने वाले है जिसके अंदर एंड्रोइट, कर्णर और सेक्यूरिटी पैचिस के अपडेट होंगे यह इस साल आपको देखने कम लेगा स्नैप ड्रेगन 8 एट एलीट वाले फोन से यानि कि सबसे पहले तो एट एस का एंडरोइट वर्जिन का अपडेट सेक्यूरिटी पैचिस के अपडेट मिलेंगे इसके साथ ही किसी भी OEM को कॉस्ट जो रहेगी इंप्लिमेंट करने की वो काफी जादा कम होगी यानि कि उसके पास जो कोड रहेगा उसे जादा चेंज नहीं करना और जो मैनुफेक्टर्स रहेंगे वो एंडरोइट के अपडेट जल्दी पुश कर पाएंगे और उनके लिए सस्ता भी पड़ेगा जिस कारण से काफी कम्पनी आपके मोबाइल फोन को जिल्दी अपडेट प्रवाइट कर पाएंगे इसके साथ ही सिक्यूरिटी की जो प्रॉब्लम काफी सारे एंडरोइट फोन्स में हो जाते है क्योंकि आथ के समय में एंडरोइट फोन्स लंबे तो चल जाते हैं लेकिन सिक्यूरिटी पैच यहां पर पुराना रहता है जिस कारण से सिक्यूरिटी के थ्रेट्स यहां पर भढ़ जाते है तो वो प्रॉब्लम यहां पर सॉल्फ होगी और देखा तो नए प्लैटफॉर्म के साथ ही चीज़ा आ रहे तो काफी अच्छा है लेकिन हाँ पुर्णने वाले को जो नुकसान रहेगा वो तो यहां पर जिलना पड़ेगा यानि कि उन फोन्स को जिनके अंदर पुराना प्रॉसर यहां पर आता है इसके साथ एक बात यहां पर एकस्प्लेंग कर देना चाहता हूं कि कई साल लोग यहां पर यह कहना रहता है कि यार मोबाइल फोन तो हमारा अच्छा आठ साल तक अपडेट लेगा लेकिन कि आठ साल तक हम मोबाइल फोन को चला पाएंगे वेल अगर आप एक दो साल पहले बात करते हैं तो शायद आपकी बाफ में दम रहता लेकिन आज के समय में जो मोबाइल फोन में डेवलोपमेंट हो रहा है वो चीज नहीं सबसे पहले तो मोबाइल फोन आज के समय में बहुत जादा रफ और डुरेबल बन रहा है जूसरी चीज प्रोड़क के अंदर क्वालिटी इंप्रूव होई है और तीसरी चीज सबसे बड़ी चुछ चीज रह देती कि मोबाइल फोन आपका चलता रहेगा लेकिन बैटरी का बेट रहेगा लेकिन 8000mAh की बैटरी आगी अब 8000mAh अब 8000mAh बैटरी आ रहे है तो उसे आप तो 8 साल तो आपर चला ही लोग है गना ऊपर से फास्ट चार्जिंग में भी उसके अंदर कोई प्रॉब्लम याने वाली देखा जा तो अल्रेडी Android फोन काफी ज़दे एड़ हो चुक है आज के मॉबाइल फोन भी अगर आप 3-4 साल चलाना चाहो अराम से चला सकते हो और मेरे को नहीं लगता कि धीरे धीरे वेस्ट जो रहेगी नव ऐसी हो जाई कि 7-8 साल तक आप मॉबाइल फोन को चला रहे हो यह जीज़ बहुत से लगी देखते हैं 8 साल तक Android व की जाए वो कर रहा है क्योंकि यहां पर एपल वाले तेजी सब्डेट दे रहे है तो अब एपल को यहां पर काफी जादा बड़ी टक्कर देखने को मिलने वाद लिए यहां पर लेकिन इसके साथ भी डीटी एच के बारे में बात है यानि की एएटल के डीजिटल टीवी अब इनके अंदर बातचीत वगरा चल रही अब देखते की हां पर आगे चल के क्या रहता है और क्या चिंजिट आते हैं और कब आपको डीटी एच केंदर की बिजनस होता है के वर टेलिविशन का ये OTT के आने के बद काफी ज़त इंपक्ट हुआ है हाला कि live TV channels की अभी भी requirement रहती लेकिन कई सार लोग ऐसे जो mobile phone में OTT apps में already switch कर चुके है और देखा जा तो DTH के अंदर भी एक consolidation आ रहा है कई सारी companies खतम हो रही है और कई सारी companies आपस में बर्ज हो रही है देखने वाली बात होगी कि यहाँ पर आगे चल के क्या रहता और क्या नए टाइप के product देखने को मिलते है और DTH का आने वाला future हाँ पर क्या रहता है क्योंकि cable television हो गया, DTH हो गया, OTT apps हो गई चीज़ है काफी interesting चल रही है market के अंदर यहाँ भी इसे के साथ ही आप लोग एक बाव बता सकता हो कि Qualcomm ने अपना Snapdragon X series का पर प्रॉसर अनाउस कर दे हो भी इंडिया के अंदर और Asus के साथ उसका laptop भी अनाउस कर दे है इसी के में लगबग 65,000 है हाला कि laptop मैंने यहाँ पर चेक भी किया 16GB RAM आ रही है 512GB SSD है काफी जल्दी बूट हो जाता है 45 tops के साथ आता है On-Device AI का यूज़ कर सकता है और AI के अंदर यह लोग कई सारी apps को भी रन कर सकता है इवन इसका GPU भी पावरफुल है कि यहाँ पर DeepSeek को भी रन कर सकता है यहाँ बहुत साथ चीज़ है और On-Device AI वाले जो Laptops होते है Qualcomm उसे सस्ता मनाने की कोशिश कर रहा है और पूरी कोशिश कर रहा है कि ARM के अंदर किस तेज़ी से एक बहुत बड़ा boost यहाँ पर लिया जाए आज तक Intel की मनोपली थी फिर AMD AI जीकिन Snapdragon के आने से कुछ ना कुछ इंपक्ट पड़ रहा है और affordable product अगर market में अगर आएंगे market के अंदर एक unique selling point बनेगा यहाँ पर market में एक crispase create होगा तो काफी अच्छ है क्योंकि इन laptops के अंदर अच्छी बात है कि battery life बहुत अच्छी है और performance कई मावलों में Apple के M1 Macbook और M2 वालों से भी ज़्यादा निकल जाती है तो वह बहुत अच्छी चीज है हालाकि यह laptop अपी भी proper gaming वागरा के लिए नहीं है और नहीं जो पुराने legacy पुराने software ने अच्छी से रण कर सकते है लेकिन जितने भी model software, model requirement है किसी को एक laptop लेना office काम के लिए presentation बनाने की लोग चाहता है उसके life लंबी चले और AI की उपर अगर आपका focus है तो हाँ यह laptop को consider किया जा सकता है तो देखते हैं यहाँ पर क्या चीज़े रहती है और इसके साथ ही ख़वर आती है नथिंग के phone 3A से लेटेड़ देखो यहाँ पर नथिंग phone 3A अगले हफ़ते आने वाले और 3A और 3A प्रो आने वाले Snapdragon 7S Gen 3 के साथ आएंगे इसके साथ ही यहाँ पर nothing वाले अपने OS को भी थोड़ा कस्टमाइज करेंगे essential space लेकर आने वाले जहाँ पर यह लोग कुछ AI का उंटिगरेट करेंगे इसके साथ ही इस बार कहा गया कि camera को improve करने वाले है और तो और यहाँ पर पीछे का design रहता है तो उसको लेकर भी है कि यहाँ पर जो design रहता है कुछ लोग को अच्छा भी लग रहा है किसे को खराब भी लग रहा है और हाँ 3A Pro के अंदर यह लोग periscope camera को भी लेकर आ रहे है हलाकि बाँ बता सकता हूँ नथिंग का कहना है और हाँ यह भी देखना है कि क्या nothing वाले अपना phone 3 अपने खालते है क्योंकि literally phone 3 का launch है वो 2024 में होना था लेकिन literally 2024 आपको कोई भी phone 3 देखने को नहीं मिला और 2025 में phone 3 एक ही बात हो रही है लेकिन phone 3 कब आएगा वो एक देखने वाली बात है उमीद करते हैं कि शायद जुलाई अगस तक यह phone आपको देखने को मिल जाए खेर यह कुछ interesting tech news market के अंदर चल रही थी तो यह बात मैंने आपको लोगे साथ discuss करी और आप लोगे बात बता सकता हम यह market के अंदर बहुत जादा जल्दी नईने changes आ रहे है और स्मार्टफोन वाले space देखा जाए तो थोड़ा सा तो गरम रहेगा नईने phones भी आपको आने वाले समय में देखने को मिलेंगे लिकिन एक बात बता सकता हम आप लोगोगोई यहां पिसर मोबाइल phones तक बात ने रहेगी EV वाला market भी बहुत strong हो रहेगा और कई सारे नईने technologies और नईने चीज़े आपको और जादा market में देखने को मिलें लगेंगे एक processor वाली चीज़े आपको नहीं देखने को मिल रहे हैं EVs के अंदर खास तोर पे electric scooter, electric bikes में advancement आ रहे हैं और यहां तक कि आपको काफ़ी जादा changes देखने को मिलेंगे आने वाले समय में आपके IoT-based appliances के अंदर क्योंकि internet of things और AI का integration किस तेज़ी से एक normal home को AI का use करके बना दिया जाए यहां पर भी बहुत जादा काम हो रहा है और इसके लिए सबसे बड़ी बात है कि आपको कोई smart सुच smart work खरीने की ज़रूद नहीं है